गाजा में चल रही जंग के बीश लेबनान के हिजबुला ने उत्री बॉर्डर पर कोहरा मचाया हुआ है जहां देखो तहां हिजबुला के रॉकेट, मिसाइल और डूर बरस रहे है अलबता हिजबुला इसराइल पर और ज्यादा हावी हो चुका है आपकी से इसराइल पर एक ऐसा दबाव बना दिया है जिसमें हिजबुला से पूर्ड युद्ध करने का परिणाम क्या होगा ये भी IDF के दिमाग में है और इन सब के बीच हिजबुला ने खिर्बेट सेलम पर जोइन्स का एक जथा फायर किया है जिस उधेक्तर में तटवर्थ ये शहर अक्का में आईडियस की सेने पूस्ट पर जाकर गिरे हैं हिजबुला का कहना है कि उसने श्रागा बैरेक्स में भी एक ऐसा ही हमला किया है जिसमें इसराइली सेना की गोलानी ब्रिगेट्स मौझूद थी और यहां पर इगोज स्पेशल फोर्स का भी हैट्वाटर और इसके बाद हिजबुला की ललाकों ने तीन सो भी बैरम टेरिग के हच्वाटर पर भी कत्यूशा रॉकेट्स का एक जट्था फायर कर दिया जिसमें आइडियास को भारी रिक्सांट हुआ है कि आपको बता दे कि हिजबुला का कहना है कि उसने जल अलम मिलिक्टरी साइट पर भी दो फर्स परसन वियू ड्रोंस दागे हैं जिसमें भारी की विस्फोटक लदा हुआ था और इसके बाइडियास के जेट्स की अबनान में घुसे तो हिजबुला ने उन पर जमीन से हवा में वार करेवारी मिखाने दांती जिसके इस्राइली गेट्स को पीछे हटना पड़ा मैं इस्बुला के ड्रोन हमले को लेकर इसराइली सेना का कहना है कि इस्बुला द्वारत आगे गए ड्रोन नहरिया शहर के एक बिल्डिंग पर जाकर गिरे हैं जिसमें दो लोग घायल हुए है हलंकि इस्बुला ने अपने बयान में कहा है कि उसने श्ट्रागा कैम्प में आईडियाफ के सेने बेस को टार्गेट किया है जबकि आईडियाफ कुछ और ही कह रही है इस हमले का वीडियो भी सामने आया है जिसमें हमले वाली एक सफेद इमारत दिखे ही है दरसल इस्बुला की वार कैबिनेट की पूर्वसदा से बेनी गांट्स का कहना है कि अब इस्बुला और लेबनान बॉर्डर की तरफ ध्यान देने की जरूरत है हम इस मामले में काफी पीछे है बेनी गांट्स ने अपने बयान में कहा कि हमें ये सुनिश्चित करने की जरूरत है कि नागरिक अपने घरों को वाबस लोटे हम ये लक्ष हासिल कर सकते है यहाँ तक यदि लेबनान की उपर हमले की जरूरत भी पड़ी तो दुर्भागे वर्ष मुझे इसका दूसरा रास्ता नजर नहीं आता हमास की कहानी अब पुरानी ख़बर हो चुकी है इरान और उसके प्रॉक्सी संगठनों की कहानी इलाके में चारों तरफ है और जो वो हासिल करने की कोशिश कर रही है वो एक असल मुद्दा है आपको बता दे कि हिजबुल्ला के हमलों की वज़ह से और नहारिया के इस इलाके में हिजबुल्ला ने जो ड्रोन फायर किया था वो दो अपार्टमेंट पर जाकर गिरे हालंके समने में कोई भायल नहीं था लेकिन अब यहां रह रहे हैं लोगों का पीम नेतन्याहू के उपर बड़ा आरोप है उनका कहना है कि सरकार ने युद्ध जारी रखने के लिए उन्हें लावारिस छुड़ दिया है ये लोग नेतन्याहू से जल से जल बंदकों की रहाई के लिए समझोता करने के मांग कर रहे हैं इसमें अभी तक 26 इसराइली नागरिकों की जान चली गई जबकि आईडियाफ के 20 जवान और रिजर्विस्ट भी इसकी भी चल दाए है और अब सीरिया के तरफ से भी प्रतिरोधी समू इन नागरिकाबादी पर हमले कर रहे हैं झाल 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 झाल